तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। जी हाँ, आज के इस वीडियो में क्लास टेंथ के नॉन हिंदी का मॉडल पेपर का सॉल्यूशन होने वाला है। और ये मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि ये मॉडल पेपर किसी गेस्ट गाइड या फिर किसी किताब का मॉडल पेपर नहीं है, बल्कि बिहार बोर्ड की तरफ से ऑफिशियली जारी किया गया मॉडल पेपर है। ठीक है, देखिए लिखा हुआ है सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन 2024 के एनुअल एग्जाम के लिए, यानी कि 2024 में जो आप लोग का फाइनल एग्जाम होने वाला है, मैट्रिक का जो फाइनल एग्जाम होने वाला है, उसका ये मॉडल पेपर जारी किया गया है बिहार बोर्ड की तरफ से। और कौन से सब्जेक्ट का है, तो एस I L Hindi, जिसको हम लोग एन एल एच हिंदी भी कहते हैं, या फिर अहिंदी भी कहते हैं, या फिर नॉन हिंदी भी कहते हैं। ये हिंदी जो है ना, उन स्टूडेंट के लिए है जो 10th क्लास में उर्दू सब्जेक्ट को लिए रहते हैं। जी हाँ, उर्दू वाले स्टूडेंट को अलग हिंदी पढ़ना रहता है, जिस हिंदी के किताब का नाम है किसला हिंदी। और जितने भी संस्कृत वाले स्टूडेंट हैं जो 10th क्लास में संस्कृत सब्जेक्ट को लिए रहते हैं, उनका हिंदी अलग होता है, उनके हिंदी की किताब का नाम है गोधूली हिंदी, तो उनका अलग है। आज के इस वीडियो में हम लोग जो उर्दू वाले स्टूडेंट हैं उनका हिंदी यानी कि अहिंदी का मॉडल पेपर का सॉल्यूशन करने वाले हैं। टोटल हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सॉल्यूशन आप लोगों को बताने वाली हूँ, एकदम सटीक और सही आंसर बताया जाएगा आप लोगों को। और इस मॉडल पेपर के सॉल्यूशन के लिए, मतलब अगर आप आज के इस मॉडल पेपर के हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सॉल्यूशन देख लेते हैं, इस मॉडल पेपर का सॉल्यूशन कर लेते हैं, तो इससे आप लोग को बहुत सारे फ़ायदे होंगे। सबसे पहला फ़ायदा तो यही होगा कि हो सकता है कि इस मॉडल पेपर से दो तीन क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में लड़ जाए, मतलब हो सकता है कि इसी मॉडल पेपर से दो तीन क्वेश्चन आप लोग के फाइनल एग्जाम में पूछ दे। ठीक है, दूसरा फ़ायदा ये होगा कि इस मॉडल पेपर के क्वेश्चन को देखकर आप लोगों को अंदाज़ा मिलेगा, एक तरह से अनुमान मिलेगा कि आप लोग के फाइनल एग्जाम में क्वेश्चन किस तरह से पूछे जाएंगे, क्वेश्चन का लेवल क्या रहेगा। इस मॉडल पेपर के क्वेश्चन को देखकर आप लोगों को लगेगा कि क्वेश्चन किस तरह से पूछा गया है, क्या क्वेश्चन बहुत ही आसान पूछा गया है या फिर बहुत ज़्यादा डीपली जाकर पूछा गया है, क्वेश्चन का लेवल क्या है, बहुत आसान है या कि मॉडरेट लेवल है। ठीक है, क्वेश्चन पूछने का तरीका क्या है, ये आप लोगों को इस मॉडल पेपर के क्वेश्चन को देखने के बाद पता लग जाएगा। एक तरह से ये फ़ायदा है जिससे आप तैयारी कर पाएंगे फाइनल एग्ज़ाम के लिए। ठीक है, पहले से ही सचेत आप हो जाएंगे कि हाँ, जब मॉडल पेपर में इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं तो फिर फाइनल एग्ज़ाम में भी कुछ इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो दूसरा फ़ायदा तो ये हो गया कि फाइनल एग्ज़ाम के लिए आप लोग प्रिपरेशन कर पाएंगे। इस मॉडल पेपर के क्वेश्चन को देखकर आप लोग को अंदाज़ा मिल जाएगा कि हाँ, आप लोग के फाइनल एग्ज़ाम में किस तरह से और मतलब कितने लेवल के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ठीक है, तीसरा फ़ायदा आप लोग को ये होगा कि आप लोगों की खुद की प्रिपरेशन की जांच हो जाएगी, आप लोग की तैयारी कितनी हुई है ये आप लोगों को पता चल जाएगा। सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को आप लोग अटेंड कीजिएगा, सौ में से आप लोग कितना सही कर पाते हैं, आप लोग कितना पीछे हैं, कितना आगे हैं, आप लोग की तैयारी कितनी हुई है, ये आप लोग को पता चल जाएगा। ठीक है, और मुझे पता है कि आप लोग सौ में से पचास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो सही कर ही सकते हैं, लेकिन जहाँ तक मैं आप लोग को पढ़ाई हूँ उस बेस पर मैं कह सकती हूँ ये कि आप लोग सौ में पचास क्या बल्कि अस्सी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर सकते हैं, ठीक है, अस्सी। और एक और फ़ायदा ये है इस मॉडल पेपर का सॉल्यूशन कराने से कि इससे आप लोग को ये भी पता चल जाएगा कि जो भी मैं आप लोग को पढ़ाई हूँ उससे क्वेश्चन पूछे हैं, पूछे गए हैं कि नहीं मॉडल पेपर में, और इसी बेस पर आप लोग के फाइनल एग्जाम में पूछे जाएंगे। जी हाँ, बिल्कुल पूछे जाएंगे। जो भी मैं आप लोग को पढ़ाई हूँ ना, वो हर एक क्वेश्चन, हर एक चैप्टर से, हर एक टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए हैं, यहाँ तक कि हिंदी ग्रामर से भी और जो आप लोग को चैप्टर पढ़ाई हूँ उससे भी, ठीक है। तो एटलीस्ट आप लोग सौ में तो पचास सही कर सकते हैं, मुझे पता है, लेकिन आप लोग सौ में अस्सी ज़रूर, कम से कम अस्सी आप लोगों को सही कर देना है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, क्योंकि जहाँ तक मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ मुझे उम्मीद है, मुझे पूरा विश्वास है कि आप सौ में कम से कम अस्सी तो ला सकते हैं। हालांकि पचास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर पाते हैं तो वो तो खैर ठीक ही है। देखिए फाइनल एग्ज़ाम में जो आप लोग के हाथ में, जब आप लोग एग्ज़ाम हॉल में बैठे रहते हैं और आप लोग के हाथ में क्वेश्चन पेपर मिलता है, उस क्वेश्चन पे, उस क्वेश्चन पेपर में भी हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहता है, सौ वस्तुनिष्ठ प्रश्न रहते हैं, यानी कि सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहते हैं, जिसमें आप लोग को सौ में सौ टिक नहीं करना रहता है, सौ में से आप लोग को पचासी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर देना रहता है। अगर पचास से ज़्यादा आप लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर दे देते हैं तो स्टार्टिंग से एक से लेकर पचास तक गिना जाएगा, काउंट किया जाएगा और फिर उसी को चेक किया जाता है। तो ये बात आप लोग ध्यान में रखिएगा कि जब आप लोग एग्ज़ाम हॉल में बैठकर एग्ज़ाम दे रहे हों तब आप लोग को सौ में सिर्फ पचास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही करना है, पचास से ज़्यादा नहीं, जिस पर आप लोग को हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस है, विश्वास है कि हाँ इसका यही आंसर सही है, राइट है, उसी का आप लोग मतलब गिन कर आप लोग पचास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कीजिएगा, पचास से ज़्यादा नहीं, क्योंकि सौ में पचास ही सही करना रहता है। लेकिन आज के मॉडल पेपर में जो टोटल हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है इसमें आप लोग हंड्रेड का हंड्रेड अटेंड कीजिएगा और सौ में अस्सी कम से कम लाने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। हाँ, ये चीज़ याद रखिएगा कि आप लोग फाइनल एग्ज़ाम में बैठकर सौ में सौ मत टिक कर देना है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं जो कि फाइनल एग्ज़ाम में बैठते हैं, एग्ज़ाम हॉल में बैठते हैं और देखते हैं कि सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है तो सौ में सौ टिक करके मतलब सौ का सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनाकर चले आते हैं, जबकि ये गलती आप लोग नहीं कीजिएगा। क्वेश्चन पेपर में भी दिशा निर्देश दिया गया रहता है, ये बात आप लोग को दो दो बार बताई गई रहती है। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन पेपर का जो फ्रंट पेज है ना, बिल्कुल इसी तरह से रहेगा। मॉडल पेपर तो इसी वजह से दिया जाता है ताकि आप लोग देख सकते हैं कि फाइनल एग्जाम का क्वेश्चन पेपर किस तरह से रहेगा। तो कुछ इसी तरह से रहेगा आप लोग का फाइनल एग्जाम का क्वेश्चन पेपर। देखिए यहाँ पर सब्जेक्ट कोड लिखा रहता है और तीन घंटा पंद्रह मिनट, ये जो पंद्रह मिनट है आप लोग को क्वेश्चन पेपर पढ़ने के लिए मिलता है पंद्रह मिनट, और लंबा चौड़ा जो दिशा निर्देश दिया गया रहता है वो यहाँ पर लिखा हुआ रहता है। प्रश्न पुस्तिका जो है ना दो खंडों में विभाजित है, खंड अ और खंड ब, ठीक है, यानी कि क्वेश्चन पेपर दो खंडों में विभाजित है, खंड अ और खंड ब। खंड अ में केवल सौ वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, यानी कि सौ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, जिनमें से किन्हीं पचास प्रश्नों का ही उत्तर देना अनिवार्य है, यानी कि सौ में से केवल पचास प्रश्नों का आप लोगों को उत्तर देना है। पचास से अधिक प्रश्नों का उत्तर देने पर प्रथम पचास उत्तरों का ही मूल्यांकन किया जाएगा, यानी कि स्टार्टिंग से 50 काउंट कर लिया जाएगा और उसी को चेक किया जाएगा। तो वही बात मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि यहाँ पर ये चीज़ ध्यान में रखिएगा कि जब आप लोग एग्ज़ाम हॉल में बैठकर एग्ज़ाम दे रहे हो तो 100 में से पचासी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों को टिक करके 100 में 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ही बना कर आना है। लेकिन फिलहाल अभी हम लोग मॉडल पेपर कर रहे हैं, मतलब कि अभी आप लोग एग्ज़ाम तो नहीं दे रहे हैं ना, अभी मॉडल पेपर का सॉल्यूशन हो रहा है, तो आप लोग 100 में 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा और मिलाइएगा कि आप लोग का कितना सही हो रहा है, आप लोग आप लोग की तैयारी कितनी है। 100 में आप लोग को कम से कम 80 सही होना चाहिए। अगर आप लोग का 80 प्लस आता है तो समझिए कि आप लोग की तैयारी एकदम ज़बरदस्त है, धांसू है, ठीक है। 80 हो गया, 85 हो गया, 90, और जिसका 100 में 98 आ गया, 99 आ गया, तो उनका तो एकदम ज़बरदस्त तैयारी है। तो आप लोगों को यही टारगेट लेकर चलना है कि 100 में कम से कम आप लोगों का 80 सही हो, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर फिर से एक और दोबारा ये बात लिख दिया गया है, दोबारा फिर बताया गया है कि 1 से 100 तक वस्तुनिष्ठ प्रश्न रहेंगे, जिसमें से आप लोग को 50 प्रश्नों का ही सही उत्तर देना है। ये बार बार बताया जाता है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जो होते हैं वो 100 में 100 टिक करके चले जाते हैं, जबकि ऐसा नहीं करना होता है, ठीक है। देखिए सबसे पहला सवाल है कि तू आ मेरा सिंगार कर, तू आ मुझे हसीन कर, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला जमीन पर। ये पंक्तियाँ किस शीर्षक कविता की है? बहुत ही आसान सवाल है, बहुत ही ज़्यादा आसान। फर्स्ट ही चैप्टर है 10th क्लास के नॉन हिंदी का जो बुक है ना किसलय हिंदी, उसका फर्स्ट चैप्टर है तू जिंदा है तो, और उसी चैप्टर से ये पंक्ति उठाई गई है। तो option number C is the correct answer, तू जिंदा है तो दिख ही रहा है। आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल लिखा हुआ है कि किस प्रकार के व्यक्ति जीवन मार्ग में आने वाली विभिन्न प्रकार की समस्याओं और बाधाओं से विचलित नहीं होते हैं। तो जो व्यक्ति कर्मवीर होते हैं वो अपनी ज़िंदगी, अपने जीवन के मार्ग में आने वाली विभिन्न प्रकार की समस्याओं और बाधाओं से विचलित नहीं होते हैं। तो option number D will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं, तीसरा सवाल देखिए, जो कि हंस हंस के चबा लेते हैं लोहे के चने, है कठिन कुछ भी नहीं जिनके है जी में यह ठना। एक बार फिर से पढ़ देती हूँ, जो कि हंस हंस के चबा लेते हैं लोहे का चना, है कठिन कुछ भी नहीं जिनके है जी में यह ठना। यह पंक्ति के रचयिता कौन है? ये पंक्ति लिया गया है कर्मवीर नाम के चैप्टर से, और कर्मवीर चैप्टर के राइटर जो हैं वो कौन है, याद कीजिए। जी हाँ, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध राइटर हैं। तो option number A will be the correct answer, ठीक है। हालांकि क्वेश्चन का जो लेवल है वो ज़्यादा टफ नहीं है, और कोई कोई क्वेश्चन है जो कि बहुत ज़्यादा आसान है, और कोई कोई क्वेश्चन है जो कि मतलब, मतलब मॉडरेट उसका लेवल है, बहुत ज़्यादा टफ भी नहीं और ना ही बहुत ज़्यादा आसान है, ठीक है। मीडियम आप यूँ कह सकते हैं। उस हिसाब से मुझे लगता है कि आप लोग 100 में 80 सही कर पाएंगे। चौथा सवाल देखिए, कवि बिहारी के अनुसार मलिन मन से माला जपने तथा तिलक लगाने से किसकी प्राप्ति संभव नहीं है?
तो ऑब्वियसली बात है, आप लोग के चैप्टर में बताया गया है कि मलिन मन से यानी कि गंदे मन से माला जपने से, तिलक लगा लेने से, ठीक है, मतलब प्रार्थना करने से, आप यूँ कह सकते हैं गंदा मन हो, आप दिन भर पाप कर रहे हो और फिर आप आकर घर पर माला जप रहे हो, तिलक लगा लिए हो, ठीक है, और नमाज वगैरह पढ़ रहे हो, तो इससे आप लोगों को ईश्वर की प्राप्ति नहीं हो सकती है। तो चार का option number B will be the correct answer. और मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि 10th क्लास के नॉन हिंदी का ऑल चैप्टर आप लोग को लगभग चैप्टर को पढ़ाया जा चुका है। अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ रखा है तो ज़रूर पढ़ लें, ठीक है। पांचवा सवाल है कि सुधि शब्द का क्या अर्थ है। ऑप्शन ए में है मुकर जाना, बी में है निकलना, सी में है चेतना और डी में है बिगड़ना। पाँच का option number C will be the correct answer. सुधि शब्द का अर्थ होता है चेतना। छठा सवाल कि बच्चे की दुआ शीर्षक कविता में किसकी कामना है कि उनका जीवन अच्छे कार्य के प्रति समर्पित हो और मन सदा कल्याणकारी विचारों से डूबा रहे। मैं आप लोग को पढ़ाई हूँ ना, इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ चैप्टर। अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ रखा है तो ज़रूर पढ़ें। प्लेलिस्ट जो है ना, इसी चैनल के प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में आप लोगों को मिल जाएगा, हर एक चैप्टर को पढ़ाया गया है, आप लोग ज़रूर पढ़ लें। देखिए चैप्टर का नाम ही है बच्चे की दुआ, यानी कि इसमें दुआ कौन कर रहा है, बच्चे कर रहे हैं। तो अब विजुअली बात है कि ये जो कामना है ये बच्चों की कामना है कि उनका जीवन अच्छे कार्य के प्रति समर्पित हो और मना मन जो है ना वो सदा कल्याणकारी विचारों में डूबा रहे। तो ये बच्चों की कामना है, बच्चों की दुआ है, ठीक है। सातवां क्वेश्चन की दुआ शब्द का क्या अर्थ है, बहुत ही ज़्यादा आसान सवाल। सात का option number A will be the correct answer. दुआ शब्द का अर्थ होता है प्रार्थना। आठवां सवाल है कि कर्मवीर शीर्षक कविता कैसे लोगों की बात करती है। ऑप्शन ए में है बातूनी लोगों की, बी में है कर्मशील लोगों की। तो जी हाँ, option number B will be the correct answer. Karmaveer शीर्षक ये जो कविता है ना, इसमें कर्मशील लोगों की बात की गई है, तो option number B is the correct answer. Question number nine है कि जाड़े की रात में पहाड़ पर कौन रो रहा है, तो हिरन का बच्चा रो रहा है ना। Option number C is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, दसवां प्रश्न है कि जंगलों में भी महामंगल कौन रचा देता है, तो दस का option number D is the correct answer, Karmaveer. Karmaveer जो है ना जंगलों में भी महामंगल रचा देते हैं वो। अगर आप लोगों ने ये कविता पढ़ रखी है तो आप लोगों को खैर याद ही होगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन कि पीपल शीर्षक पाठ साहित्य की कौन सी विधा है। पीपल क्या है, क्या एक कविता है कि संस्मरण है कि यात्रा वृत्तांत है कि कहानी है। तो पीपल एक कविता है ना, तो ग्यारह का option number A is the correct answer. बारह नंबर सवाल है कि अरुण कमल रचित कविता निम्नलिखित में से कौन है। ऑप्शन ए में है झांसी की रानी, बी में है खुशबू रचते हैं हाथ, सी में है राह भटके हिरण के बच्चे को और डी में है सुदामा चरित। तो अरुण कमल द्वारा रचित जो पाठ है, जो कविता है, वो कौन सा है, वो है खुशबू रचते हैं या हाथ is the correct answer. Arun Kamal, देखिए अरुण कमल, इस इनके नाम में क्या है? कमल। और कमल यानी कि एक फूल है, और फूल में ऑब्वियसली बात है कि खुशबू रहता ही है, तो इसे आप लोग लिंक कर सकते हैं कि खुशबू रचते हैं हाथ के राइटर कौन है? अरुण कमल है। ठीक है, ये राइटर और चैप्टर का नाम याद रखने का एक छोटा सा ट्रिक आप लोग खुद से बना सकते हैं। तेरह नंबर सवाल है कि पीपल शीर्षक कविता में पंछी और गिलहरियों के घर कहाँ हैं? तो कोटर में है ना, तो तेरह का option number C is the correct answer. अगला प्रश्न है कि हरिऔध उपनाम किस रचनाकार का है? तो उपाध्याय सिंह, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, आप लोग जानते हैं, ये बहुत ज़्यादा आसान सवाल है। देखिए कोई कोई क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा आसान पूछ दिया गया है, वही मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि कोई कोई क्वेश्चन ऐसा है कि जो कि बहुत ज़्यादा आसान है और टफ इसमें तो क्वेश्चन है ही नहीं, मॉडरेट लेवल है। कोई कोई क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आसान है और कोई थोड़ा सा उससे टफ पूछ दिया गया है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा टफ नहीं है, क्वेश्चन का लेवल मॉडरेट है। ठीक है, पंद्रह नंबर सवाल है कि मेरा तेरा मनुआ कैसे एक होई रे, मैं कहता हो आखिन देखी, तू कहता कागद की लेखी, उपयुक्त पंक्ति के रचयिता कौन है? जी हाँ, इसका सही जवाब क्या होगा पंद्रह का? देखिए ये जो पंक्ति ली गई है ना, ये कबीर के दोहे से ली गई है, यानी कि ऑब्वियसली बात है कि ये दोहा कबीर के द्वारा लिखा गया है, तो option number A is the correct answer Kabir. Kabir कहते हैं कि मेरा तेरा यानी कि तुम्हारा और मेरा मन कैसे एक होगा, मैं कहता हूँ कि आंखों देखी पर विश्वास करो और तुम कागज़ के लिखे हुए पर यानी कि कागज़ के लिखे हुए पर विश्वास करते हो, वही सारी बात है। सोलह नंबर सवाल है कि निर्मोही शब्द का क्या अर्थ है? तो निर्मोही शब्द का अर्थ होता है अनुराग न रखने वाला। ठीक है, मतलब मोह ना रखो। कबीरदास कहते हैं कि तुम मोह भी मत रखो, निर्मोही रहो और तू जाता है मोही रे। सत्रह नंबर सवाल है कि प्रकृति चित्रण से युक्त कविता निम्न में से कौन है? मतलब जिस जिस कविता में प्रकृति का चित्रण किया गया हो, प्रकृति के बारे में बताया गया हो, तो वो है पीपल। तो सत्रह का option number C is the correct answer. अट्ठारह नंबर सवाल है कि भारतीय स्वाधीनता संग्राम का अविस्मरणीय अध्याय किस क्रांति को माना जाता है? तो option number D is the correct answer, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। उन्नीस नंबर सवाल है कि बुझा हुआ दीप, बुझा दीप झांसी का तब डलहौजी मन में हर्षाया, राज्य हड़प करने का उसने यह अच्छा अवसर पाया, इन पंक्तियों के रचयिता कौन है? यानी कि ये जो पंक्ति ली गई है ये झांसी की रानी नाम की कविता से ली गई है और इस कविता के जो राइटर हैं वो है कौन? सुभद्रा कुमारी चौहान। तो option number A will be the correct answer. बीस नंबर प्रश्न है कि झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की मृत्यु कितने वर्ष की उम्र में हुई थी? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी तेईस is the correct answer. अगला प्रश्न है कि गाठरी काख में चापी रहे तुम, खोलत नहीं सुधारस भीने, पाछिली बानी अजौ न तजो तुम, तैसे ही भाभी के तंदुल कीने, यह किसने कहा है? तो इसका सही जवाब होगा इक्कीस का ऑप्शन नंबर बी श्री कृष्ण ने सुदामा जी से कहा है। जैसा कि मैं आप लोगों को पढ़ाई भी हूँ कि श्री कृष्ण के पास गए रहते हैं सुदामा जी मिलने के लिए।
ठीक है, और वो एक गठरी में थोड़ा सा चावल बांध कर लेकर गए रहते हैं। तो श्री कृष्ण इतने बड़े, मतलब आप ये सकते हैं श्री कृष्ण उतने महान थे और सुदामा जी जो है ना वो सिर्फ एक मतलब गठरी में थोड़ा सा चावल बांध कर लेकर गए थे, इस वजह से वो अपने काख में मतलब वो चाँप रहे थे, गठरी नहीं दे रहे थे। तो श्री कृष्ण ये बोलते हैं कि तुम अपने काख में गठरी को क्यों चाँप रहे हो, दिखाओ आखिर क्या लाए हो। तो ये सारी बात मैं आप लोगों को हर एक चीज़ पूरी कहानी पढ़ा चुकी हूँ, अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ रखी है तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। बाईस नंबर सवाल है कि मदमस्त शब्द का क्या अर्थ है। मदमस्त शब्द का अर्थ होता है लीन हो जाना, ठीक है ना, यानी कि मदमस्त हो जाना, लीन हो जाना। तेईस नंबर सवाल है कि मोको कहाँ ढूंढे बंदे मैं तो तेरे पास में, इस पंक्ति में मोको किसके लिए आया है? तो ऑब्वियसली बात है इसका सही जवाब क्या होगा, परम, परम पिता परमेश्वर के लिए आया है ना, यानी कि ऊपर वाले भगवान के लिए, खुदा के लिए आया है ये। खुदा बोल रहा है, ऊपर वाले बोल रहे हैं कि मोको कहाँ ढूंढते हो बच्चे, यानी कि मुझको कहाँ ढूंढते हो बंदे, मैं तो तेरे पास में हूँ, ना मैं काबे में हूँ ना मैं कैलाश में हूँ, ठीक है, मैं तो तुम्हारे दिल के अंदर हूँ, मैं तुम्हारे मन के अंदर हूँ, मुझे कहीं बाहर ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। तो अब ये बिल्कुल बात सही है, कड़ कड़ में खुदा है, कड़ कड़ में भगवान है, कहीं ऊपर वाले को कहीं बाहर ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मन साफ और सच्चा होना चाहिए और कुछ नहीं। चौबीस नंबर सवाल है कि कौन दूसरों के लिए उदाहरण बन जाते हैं? तो कर्मवीर जो है ना ये दूसरों के लिए उदाहरण बन जाते हैं कर्म अच्छे करके, ठीक है, कर्म के वीर होते हैं। पच्चीस नंबर सवाल है कि निम्नलिखित शीर्षक कविता में नरोत्तम दास की कविता कौन सी है? नरोत्तम दास की कविता पूछी गई है और इसका जो सही जवाब होगा पच्चीस का वो होगा option number C, Sudama Charit is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, छब्बीस नंबर सवाल है कि निम्न में से कौन सी कविता बाधाओं से जूझते हुए उन कर्मशील लोगों की बात करती है जो सभ्यता संस्कृति का निर्माण करते हैं? तो चैप्टर का नाम ही है, कविता का नाम ही है कर्मवीर, तो option number D is the correct answer, जिसमें कर्मशील लोगों की बात की गई है। सत्ताईस नंबर सवाल है कि कनक शब्द का अर्थ क्या होता है? तो कनक का मतलब होता है सोना, option number A is the correct answer. अट्ठाईस नंबर सवाल कि महमूद के पास कितने पैसे हैं? चैप्टर नंबर टू ईदगाह नाम के चैप्टर से ये क्वेश्चन उठाया गया है और आप लोगों को पता है कि महमूद के पास कितने पैसे हैं, बारह पैसे। Option number A will be the correct answer. उनतीस नंबर सवाल कि हामिद के पिता की मृत्यु कैसे हो गई थी? तो हामिद के पिता की मृत्यु हो गई थी हैजे के कारण, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए। तीस नंबर सवाल कि नूरे कौन सा खिलौना खरीदता है? तो नूरे जो रहता है वो खरीदता है वकील, तो option number B is the correct answer. इकतीस नंबर सवाल कि बाल गोविंद भगत गले में क्या बांधे रहते थे? याद होगा अगर आप लोगों ने पढ़ रखा है तो तुलसी की जड़ों की माला वो पहने, पहना करते थे बाल गोविंद भगत, तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, तुलसी की जड़ों की माला यानी कि बालगोबिन भगत गले में तुलसी की जड़ों की माला पहना करते थे। बत्तीस नंबर सवाल है कि बालगोबिन भगत के घर से कितनी दूरी पर कबीरपंथी मठ था? सही जवाब option number D is the correct answer. तैंतीस नंबर सवाल है कि कमली शब्द का क्या अर्थ है? तो कमली बहुत ही आसान सवाल है, बहुत ही आसान सवाल है। कमली कौन नहीं जानता है? कमली का मतलब होता है कंबल, ठीक। काली कंबल ओढ़े जो है ना बालगोबिन भगत, मतलब वो क्या करते थे, गाना वगैरह गाया करते थे भोर में उठकर, ठीक है। तो ये सारी बात है, अगर आप लोगों ने चैप्टर पढ़ रखा है तो मुझे नहीं लगता है कि आप लोगों से एक भी क्वेश्चन छूटेगा, हर क्वेश्चन आप लोगों के लिए आसान लगेगा। थर्टी फोर है कि खानों में कोयला और अबरख, जंगल में तरह तरह की लकड़ी, फूल फुंगियों पर नाचती तितलियां, दर्शनीय नदियां, हरिती मुआ हरिती मावाले मनमोहक मैदान, मन पर जादू जैसा असर करने वाला पर्वत, मस्त निवासी, इन सब के साथ यह छोटा नागपुर है। ये पंक्तियाँ किस पाठ की है? तो ये पंक्ति जो है ना आप लोगों को पता होना चाहिए, ये हुंडरू के जलप्रपात से उठाया गया है। तो option number C is the correct answer. पैंतीस नंबर प्रश्न है कि हुंडरू किसके लिए प्रसिद्ध है? तो हुंडरू जो है ना ये जलप्रपात के लिए प्रसिद्ध है और चैप्टर का नाम ही है हुंडरू का जलप्रपात, तो option number C is the correct answer, जलप्रपात के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, गांव के किसान सिरचन को क्या समझते थे? तो गांव के किसान जो है ना सिरचन को बेकार ही नहीं बल्कि बेगार समझते थे। छत्तीस का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सैंतीस नंबर सवाल है कि दूध में कोई मिठाई ना मिले कोई बात नहीं, किंतु बात में ज़रा भी झाल कौन नहीं बर्दाश्त कर सकता था? तो वो सिरचन नहीं बर्दाश्त करता था ना, तो ऑप्शन नंबर ए सिरचन लगा दीजिए। आगे बढ़ते हैं, थर्टी एट नंबर क्वेश्चन कि माँ की दुलारी बहू कौन है? तो माँ की जो दुलारी बहू थी वो थी मझली भाभी। Option number B is the correct answer, ठीक है। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि कलिंग में कितने साल से युद्ध हो रहा है? तो कलिंग में जो है ना वो चार सालों से युद्ध हो रहा था, खुद स्टार्टिंग में ही बताया गया है आप लोग के, जो चैप्टर स्टार्ट हो रहा है स्टार्टिंग में ही लिखा हुआ है। चालीस नंबर सवाल है कि क्यों क्यों सिर क्यों झुका लिया महाराज, मैं युद्ध चाहती हूँ, केवल युद्ध, यह किसने कहा? तो ये पद्मा कहती है, तो चालीस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही उत्तर। अगला प्रश्न है कि ईर्ष्या से जला भुना आदमी चलती फिरती किसी गठरी के समान है। ईर्ष्या से जला भुना आदमी जो है वो चलती फिरती किसी गठरी के समान है। ऑप्शन ए में है मिठाई की, यहाँ पर किसी नहीं रहेगा, गलत टाइप हो गया, किस रहेगा, किस गठरी के समान है। ऑप्शन ए में है मिठाई की, बी में है मधु की, सी में है जहर की और डी में है चीनी की। तो फोर्टी वन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा जहर की। बोला गया है कि ईर्ष्या से जला भुना आदमी चलती फिरती किस गठरी के समान है, तो किस गठरी के समान है? तो जहर की गठरी के समान है, क्योंकि अपने दिल में वो ईर्ष्या भर रखा है, अपने मन में, अपने सोच में, मतलब वो पूरी तरह से ईर्ष्यालु व्यक्ति हो चुका है, तो एक तरह से वो जहर की गठरी के समान है। Option number C will be the correct answer. Forty two number प्रश्न है कि आदमी में जो गुण महान समझे जाते हैं उन्हीं के चलते लोग उससे जलते भी हैं, यह कथन किसका है? ये बिल्कुल सही कथन है और ये कथन मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ, ये नित्से का है। तो option number D will be the correct answer. Chapter बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से मैं आप लोगों को पढ़ाई थी। आदमी में जो गुण महान समझे जाते हैं ना, उन्हीं के चलते लोग उनसे जलते हैं, ये तो बात बिल्कुल सही कही है, कहे हैं नित्से ने। अगर कोई व्यक्ति है वो सिंगिंग कर रहा है तो सिंगिंग से अगर वो फेमस हो रहा है ना, तो फिर आप यूँ कह सकते हैं कि लोग उसकी सिंगिंग से यानी कि गानों से जलने लगेंगे। बहुत सारे, अब सबकी बात मैं नहीं कर रही हूँ, बहुत सारे ऐसे लोग लोग हैं, मतलब लगभग लोग जो है ना तारीफ़ ही करेंगे, सपोर्ट करेंगे, लेकिन कुछ लोग होंगे जो कि उस व्यक्ति से जल रहे होंगे तो वो उसकी गुण से ही, उसकी सिंगिंग से ही नफ़रत करने लगते हैं, जलने लगते हैं। तो ये बहुत बड़ी बात है। 43 नंबर क्वेश्चन है कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय के पुरातात्विक खनक में साढ़े चार फीट की भूमि स्पर्श मुद्रा में किसकी प्रतिमा प्राप्त हुई है? तो 43 का ये बहुत ही आसान सवाल है, ऑप्शन नंबर ए भगवान बुद्ध की प्रतिमा प्राप्त हुई है। 44 नंबर क्वेश्चन कि तेरहवीं सदी के आरंभ में तुर्कों के आक्रमण के कारण किसका सर्वनाश हो गया था? तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय, option number B will be the correct answer. आगे बढ़ते हैं, 45 नंबर क्वेश्चन है कि 4 जनवरी उन्नीस सौ संतानवे रविवार का दिन था और माँ ने क्या बनाई थी? ये थोड़ा क्वेश्चन जो है ना डीपली जाकर पूछा है, बोला नहीं जाता है कि खखोर कर पूछा है। पूछना है, देखिए एक होता है कि आप सिर्फ पूछो कि कलम को इंग्लिश में क्या कहते हैं, और एक होता है कि कलम का जो ढक्कन होता है, ढक्कन का जो उसका डंडा होता है उसको इंग्लिश में क्या कहते हैं। मतलब घुमा फिरा कर क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, उस तरह से यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है। तो 45 का ऑप्शन नंबर जो है वो C will be the correct answer. Chart बना रही थी तो ऑप्शन नंबर सी हो गया बिल्कुल सही जवाब। ये वाला जो क्वेश्चन है ना, ये एक क्वेश्चन जो कि बहुत ज़्यादा डीपली जाकर पूछा गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 46 कि कामनी कंचन का त्याग करके कौन गृहस्थ आश्रम में ही संन्यासी बने रहे? तो 46 का option number C Suryakant Tripathi Nirala. 47 number question कि होटल के पास क्लिनिक होने से सुबह शाम क्या बिकती थी? होटल के पास जब क्लिनिक थी तो सुबह शाम ऑब्वियसली बात है कि चाय वगैरह बिका करती थी, तो ऑप्शन नंबर ए चाय इज़ द करेक्ट आंसर. अगला प्रश्न है कि खेमा शीर्षक पाठ में टूटी सी टेबल पर चाय बनाने के लिए भट्टी के साथ किस रंग का पंखा हुआ था, पंखा लगा हुआ था? ये भी क्वेश्चन थोड़ा सा डीपली जाकर पूछा गया है, ठीक है ना। ये पूछ सकता था कि हाँ, जैसे कि यहाँ पर पूछा गया है कि वहाँ पर जो है ना क्लिनिक पर क्या, होटल के पास जो क्लिनिक होने से वहाँ पर होटल पर सुबह शाम क्या बिका करती थी? ये तो ठीक है, चाय बिका करती थी, लेकिन यहाँ पर थोड़ा डीपली जाकर पूछ दिया गया है कि ठीक है, टेबल पर चाय बनाने के लिए चाय बिका करती थी, लेकिन चाय बनाने के लिए भट्टी के साथ किस रंग का पंखा लगा हुआ था? देख रहे हैं, इतना डीपली जाकर पूछा है किस रंग का, कौन से कलर का पंखा रखा हुआ था। तो याद रखिएगा इसका सही जवाब हो जाएगा option number B, Lal is the correct answer. लाल रंग का पंखा रखा हुआ था। रोहतास की गुड़िया पढ़कर, पढ़ लिख कर क्या बनना चाहती थी? तो रोहतास की जो गुड़िया थी वो अध्यापिका बनना चाहती थी पढ़ लिख कर, तो ऑप्शन नंबर सी लगा दीजिए। पचास नंबर प्रश्न है कि कदम स्कूल के बाल संसद की क्या थी? तो प्रधानमंत्री थी ना, तो option number D is the correct answer. ये हर एक चीज़ मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ। यहाँ पर पचास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है और मात्र पचास बचा हुआ है। तो अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक शेयर वगैरह नहीं किया है तो आप लोगों से मैं एक रिक्वेस्ट करूँगी कि लाइक शेयर ज़रूर कर दें। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, इक्यावन नंबर प्रश्न है कि जज्बा शब्द का अर्थ क्या होता है? तो ऑब्वियसली बात है इसका, ये तो बहुत ज़्यादा आसान सवाल पूछा गया है। इक्यावन का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, जज्बा का अर्थ होता है जोश। फिफ्टी टू नंबर क्वेश्चन कि उन्नीस सौ बयालीस में अगस्त क्रांति के दौरान निम्न में से किसने कॉलेज का परित्याग किया था? तो उन्नीस सौ बयालीस की जो अगस्त क्रांति हुई थी उस दौरान जो है ना कर्पूरी ठाकुर जो है अपने कॉलेज का परित्याग कर दिए थे। जननायक कर्पूरी ठाकुर का जन्म किस वर्ष हुआ था? तो वो हुआ था उन्नीस सौ इक्कीस। Option number A is the correct answer. Question number fifty four है कि वैद्य जी किस सवारी पर अपनी तशरीफ़ लाए थे? तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी, पालकी पर आए थे वैद्य जी। ठीक है। डॉक्टर चूहानाथ कातर जी की दवा की शीशी कित, कितने की थी? डॉक्टर चूहानाथ कातर जी जो दवा की शीशी दिए थे वो शीशी कितने आने की थी, कितने की थी? तो याद रखना है, अगर आप लोगों को याद होगा तो मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ, पचपन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अट्ठारह आने की थी। ठीक है, पचपन का option number C is the correct answer. और छप्पन नंबर सवाल है कि उच्चारण की दृष्टि से स्वर वर्ण के कितने भेद हैं? अब यहाँ से स्टार्ट होने लगा आप लोगों का ग्रामर का क्वेश्चन। तो फिफ्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर सी ही होगा, दो। ठीक है, फिफ्टी सेवन नंबर क्वेश्चन की ड का उच्चारण स्थान क्या है? आप लोग खुद ड बोल कर देखिए, ड ड यानी कि जीभ जो है ना मुड़कर ऊपर की, मुड़कर ऊपर की तरफ सट रहा है, टच हो रहा है। तो फिफ्टी सेवन का ऑप्शन नंबर ए मूर्धा से बोला जा रहा है, ड ड। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट है कि स कौन सा व्यंजन है?
ऑप्शन ए में उष्म व्यंजन, बी में स्पर्श व्यंजन, सी में अंतस्थ व्यंजन। अंठावन का option number A is the correct answer, उष्म व्यंजन। इसमें कोई सोचने वाली बात ही नहीं है। देखिए उष्म व्यंजन, स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन, ठीक है, ये और ये उच्चारण स्थान, ये हर एक चीज़ में आप लोगों को एकदम बेहतरीन ढंग से पढ़ाई हूँ। अगर आप लोगों ने हिंदी ग्रामर का वीडियो नहीं देखा है तो आप लोग ज़रूर पढ़ें। इस लिंक जो है ना इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दी हूँ हिंदी ग्रामर का। ये हर एक चीज़ में आप लोग को पढ़ाई हूँ कि उच्चारण की दृष्टि से स्वर वर्ण के कितने प्रकार हैं, व्यंजन वर्ण के कितने प्रकार हैं, ठीक है, उच्चारण स्थान को कैसे याद रखें, उसके बाद से उष्म व्यंजन, स्पर्श व्यंजन, ये सब कुछ क्या होता है एकदम बेहतरीन ढंग से आप लोगों को पढ़ाया गया है। मैं खुद पढ़ाई हूँ तो आप लोग ज़रूर पढ़ लें, बहुत ही फ़ायदा होगा। मैं आप ही लोगों के लिए बोल रही हूँ कि एग्ज़ाम से पहले ज़रूर पढ़ कर जाइएगा, क्योंकि देखिए यहीं से कितने क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। एक तो ये क्वेश्चन पूछा गया, दो तीन, तीन क्वेश्चन दिख गए, उसके बाद से अगला देखिए ध्वनि से पूछा गया है चार, उसके बाद से अगला क्वेश्चन पाँच। ये हर एक टॉपिक में आप लोग को पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है। पाँच क्वेश्चन तो ये स्वर व्यंजन से ही पूछ दिया है, ये बहुत बड़ी बात है, आप लोग ज़रूर पढ़ लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 59 है कि हिंदी में व्यंजन वर्णों की संख्या कितनी है, तो इसका सही जवाब 59 का ऑप्शन नंबर बी तैंतीस is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। साठ नंबर प्रश्न कि एक ध्वनि जब दो व्यंजनों से संयुक्त हो जाए तब वह क्या कहलाती है, तब वह युग्मक ध्वनि कहलाती है। Option number A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। इकसठ नंबर प्रश्न कि स्वर संधि के कितने भेद होते हैं, इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पाँच, ठीक है। सिक्सटी टू नंबर क्वेश्चन है कि महाशय शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? महाशय शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो महा प्लस आशय, ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है ना, धीरे से टिक कर दीजिए। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अशुद्ध है? अशुद्ध शब्द कौन सा है ये आप लोगों को बताना है, और इसका सही जवाब क्या होगा? अशुद्ध शब्द, देखिए चरमोत्कर्ष ये सही लिखा गया है, इसी तरह से लिखा जाता है, तो ये तो होगा नहीं, ऑप्शन नंबर ए होगा नहीं क्योंकि ये सही लिखा गया है और यहाँ पर आप लोगों को अशुद्ध शब्द बताना है जो कि गलत शब्द है, तो ऑप्शन नंबर ए तो होगा नहीं। उसके बाद से सी भी सही है, ये भी नहीं होगा, डी भी सही है, ये भी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर बी जो है ना ये सही नहीं है, यानी कि ये एक अशुद्ध शब्द है, तो option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। सिक्सटी फोर नंबर क्वेश्चन कि निम्न में विराम चिन्हों में से योजक चिन्ह कौन है, तो सिक्सटी फोर का ऑप्शन नंबर डी ही हो जाएगा, ये रहा। और पुस्तक कौन सी संज्ञा है, तो पुस्तक ये बहुत आसान सवाल है, ये जातिवाचक संज्ञा है, बताया नहीं गया है ना कि पुस्तक किस चीज़ की पुस्तक है, साइंस की है कि एस एस टी की है कि मैथ की है। इस पुस्तक से पुस्तक की पूरी जाति का बोध हो रहा है, यानी कि पुस्तक में सभी तरह की पुस्तक आ सकती है, तो जातिवाचक संज्ञा option number B is the correct answer. Sixty six number सवाल है कि नागरिकता शब्द कौन सा लिंग है, तो आप लोग सुने होंगे नागरिकता, भारत की नागरिकता, यानी कि की बोला गया है ना, यानी कि नागरिकता जो है ना ये स्त्रीलिंग शब्द है, तो छियासठ का ऑप्शन नंबर ए स्त्रीलिंग is the correct answer. आम कौन सा शब्द है, तो आम जो है ना ये तद्भव शब्द। देखिए option number B is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। सिक्सटी एट नंबर क्वेश्चन है कि चंचल शब्द का स्त्रीलिंग क्या है? चंचल का बहुत ही आसान सवाल है, चंचला, ठीक है। और जहाँ तक मुझे नॉलेज है, इस, इस चीज़ में तो ज़्यादा नॉलेज नहीं रहता है, लेकिन जो नारायण है वो अपनी पत्नी को जो है ना चंचला कहकर ही पुकारा करते थे, ठीक है। इतना ज़्यादा मुझको नॉलेज नहीं है जैसे कि हिंदू रिलीजन में, लेकिन जहाँ तक मुझे नॉलेज है वो मैं बता रही हूँ आप लोगों को, चंचला कर, कहकर ही पुकारा करते थे। तो ऑप्शन नंबर सी स्त्रीलिंग, चंचल का स्त्रीलिंग क्या होगा? चंचला, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन की अधिकरण कारक की विभक्ति चिन्ह क्या है? तो अधिकरण कारक की जो विभक्ति चिन्ह होता है वो होगा सिक्सटी नाइन का ऑप्शन नंबर जी हाँ डी, में या फिर पर। कारक क्या है? अधिकरण कारक, अपादान कारक, संप्रदान कारक, ये भी आप लोग को पढ़ाया जा चुका है, ठीक है। सत्तर नंबर सवाल है कि राम कलम से लिखता है, यह किस कारक का उदाहरण है? कलम से लिखता है यहाँ पर बात की जा रही है, तो सत्तर का ऑप्शन नंबर एक करण कारक हो जाएगा। सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो सूर्य शब्द का जो स्त्रीलिंग होगा वो क्या होगा? जी हाँ, Surya is the correct answer, option number B. बहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि प्रयोग के अनुसार सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? प्रयोग के अनुसार सर्वनाम के छह भेद, option number C is the correct answer. Seventy three number question है कि रोटी मत खाओ क्योंकि वह जली है, यह किस सर्वनाम का उदाहरण है? सबसे पहली बात तो पुरुषवाचक तो होगा नहीं, अनिश्चयवाचक तो होगा नहीं, उसके बाद से निजवाचक तो होगा नहीं, यानी कि तिहत्तर का option number B is the correct answer. अगला प्रश्न है कि जो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताए उसे क्या कहते हैं? उसे विशेषण कहते हैं। ये बहुत ज़्यादा आसान सवाल है। दान शब्द का विशेषण क्या होगा? तो दान शब्द का जो सही विशेषण होगा वो होगा दानी। दानी दान करता है तो गुमान करता है, मगर जुग जुग से ये पहाड़ कितना पानी दान कर चुका है, फिर भी इसको अपने आप पर कोई अभिमान नहीं है। पढ़ाई हूँ ना आप लोगों को, तो पचहत्तर का ऑप्शन नंबर डी दानी इज द करेक्ट आंसर. आगे बढ़ते हैं, सेवेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि धार्मिक शब्द में क्या प्रत्यय है? धार्मिक प्रत्यय पूछा गया है। प्रत्यय उस शब्दांश को कहते हैं जो किसी शब्द के आखिर में जुड़ जाए, लास्ट में जुड़ जाए। तो सेवेंटी सिक्स का ऑप्शन नंबर ए इक हो जाएगा, धार्मिक, धर्म प्लस इक, धार्मिक, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, देखिए अगला सवाल है सेवेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन कि तुम्हारा जी ललचाता है किस क्रिया का उदाहरण है? तो सतहत्तर का ऑप्शन नंबर सी अकर्मक क्रिया है। उसने श्याम को मारा था, ये किस काल का उदाहरण है? मारा था यानी कि काम हो चुका है, मारने का जो ये क्रिया हुई है ना ये हो चुकी है। तो सेवेंटी एट का ऑप्शन नंबर सी भूतकाल यानी कि पास्ट पास्ट टेंस है।
सेवेंटी नाइन कि निम्नलिखित शब्दों में तत्सम शब्द कौन सा है? तत्सम तद्भव भी मैं आप लोग पढ़ा चुकी हूँ, बहुत आसान सा टॉपिक है ये। तत्सम और तद्भव शब्द को पहचानने का ट्रिक भी बताया गया है आप लोगों को। तो सेवेंटी नाइन का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा भक्त इज़ द करेक्ट आंसर. बनावट के विचार से शब्द के कितने प्रकार हैं? तो बनावट के विचार से शब्द के तीन प्रकार है, तो option number C is the correct answer. इक्यासी नंबर क्वेश्चन है कि वह शब्दांश जो किसी शब्द के अंत में जोड़ा जाए क्या कहलाता है? उसे कहते हैं प्रत्यय। मैं आप लोगों को अभी बताई थी ना, वह शब्दांश जो किसी शब्द के आखिर में लास्ट में जुड़ जाए उसको कहते हैं प्रत्यय। बयासी नंबर क्वेश्चन कि अनमोल शब्द में उपसर्ग क्या है? उपसर्ग कहते हैं वह शब्दांश जो किसी शब्द के स्टार्टिंग में यानी कि शुरुआत में जुड़ जाए और एक नया शब्द बना ले, उसे कहते हैं उपसर्ग। तो देखिए पहले मोल था और स्टार्टिंग में अन लग गया है तो अनमोल बन गया है, तो इसमें उपसर्ग क्या है? उपसर्ग है अन। बयासी का ऑप्शन नंबर ए, अन ही लगा है तभी तो नया शब्द बना है अनमोल, तो बयासी का option number A is the correct answer. तिरासी नंबर क्वेश्चन कि दर्शनीय शब्द में प्रत्यय क्या है? तो दर्शनीय शब्द में प्रत्यय यानी कि वो शब्दांश जो किसी शब्द के आखिर में जुड़ जाए, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अनिया। दर्शनीय यानी कि इसमें अनिया जो है ना वो प्रत्यय है। दया शब्द का विशेषण शब्द क्या है? दया शब्द का दयालु होगा ना, तो दया शब्द का मुझे लगता है दयामय हो जाएगा क्योंकि इसमें दयालु तो दिया नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी आप लोग लेकर चल सकते हैं, ऑप्शन नंबर सी दयामय, ठीक है। और पचासी नंबर सवाल है कि दो पदों के मेल से बने शब्द को क्या कहते हैं? तो दो पदों के मेल से जो शब्द बनते हैं ना उसको हम लोग समास कहते हैं। समास भी आप लोग को पढ़ाया जा चुका है। आमरण शब्द में कौन सा समास है? और ए में है अव्ययी भाव समास, बी में है द्वंद्व समास, सी में तत्पुरुष समास और डी में कर्मधारय समास। और इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए अव्ययी भाव समास, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, seventy eighty seven sorry eighty seven number question कि किसी ना किसी तरह यह किस पदबंध का उदाहरण है? सतासी का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा क्रिया विशेषण प्रबंध, ठीक है। उसके बाद से अगला सवाल है कि जिस वाक्य में एक साधारण वाक्य के अतिरिक्त उसके अधीन कोई दूसरा अंग वाक्य हो उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं हम लोग मिश्र वाक्य, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन नंबर 89 है कि मैंने खाना खाया और मेरी भूख मिट गई, यह किस वाक्य का उदाहरण है? और इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए में है संयुक्त वाक्य। अगला प्रश्न है कि नब्बे नंबर प्रश्न और मात्र दस क्वेश्चन बचा हुआ है, आप लोग जुड़े रहें और उसके बाद से हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा, ठीक है। और आप लोग को सौ में अस्सी ला ही देना है, ये आप लोग को टारगेट तो रखना ही रखना है। निम्नलिखित वाक्यों में कौन सा शब्द, कौन सा वाक्य अशुद्ध वाक्य है? अशुद्ध वाक्य आप लोगों को बताना है। ऑप्शन ए में है बंदूक एक बहुत ही उपयोगी अस्त्र है, ये तो खैर ठीक है, यानी कि ये शब्द तो, ये जो वाक्य है ये बिल्कुल सही है, शुद्ध है, तो ए तो होगा नहीं। उसके बाद से बी को देखिए, बाघ और बकरी एक घाट पानी पीती है, आपको लगता है कि ये सही वाक्य है, शुद्ध वाक्य है? जी नहीं, यानी कि ऑप्शन नंबर बी ही हो जाएगा सही जवाब। यही है अशुद्ध वाक्य, अशुद्ध वाक्य को बताना है। बाघ और बकरी एक घाट पानी पीती है, ये गलत वाक्य है, अशुद्ध वाक्य है। सही वाक्य क्या होगा, शुद्ध वाक्य क्या होगा? बाघ और बकरी एक घाट में पानी पीते हैं, ये होगा शुद्ध वाक्य। तो ऑप्शन नंबर बी लगा दीजिए धीरे से। आगे बढ़ते हैं, 91 नंबर क्वेश्चन, अब ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बचा हुआ है, इक्यानवे नंबर सवाल है और जवाब बताइए आप लोग। इंद्र शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या है? इक्यानवे का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा मधवा। बानवे नंबर क्वेश्चन की अधम शब्द का विलोम क्या है? अधम शब्द का विपरीतार्थक अपोजिट वर्ड बताना है और इसका सही जवाब हो जाएगा उत्तम, सी। नहीं मरने वाले को एक शब्द में क्या कहेंगे? जो नहीं मरने वाला उसको एक शब्द में कहा जाता है अमर, कि हम अमर हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 94 देखिए, पौ बारह होना मुहावरे का अर्थ क्या है? इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा खूब लाभ होना। उसके बाद से 95 नंबर क्वेश्चन और पाँच बचा हुआ है क्वेश्चन। पंचानवे नंबर प्रश्न है कि घर की मुर्गी दाल बराबर लोकोक्ति का अर्थ क्या है? आप लोग जानते हैं घर की मुर्गी दाल बराबर, आप लोग के घर वाले भी कभी-कभी बोलते होंगे ये मुहावरा, और इसका मतलब होता है अपने आदमी को कम महत्व देना। ये तो खैर बात सही है, ठीक है, घर की मुर्गी दाल बराबर, ठीक है। अपन आप कितना भी बड़ा आदमी बन जाओ, कितने भी अच्छे पोस्ट पर चले जाओ, कितने भी सक्सेस हो जाओ, लेकिन आप अपने घर के लिए एक नॉर्मल इंसान की तरह ही होते हो। आपके मम्मी पापा आपको डांट सकते हैं, फटकार सकते हैं, मार सकते हैं, ठीक है। आप कितने भी बड़े हो जाओ, बाहर के लोगों को ज्ञान दोगे तो बाहर के लोग जो है ना आपको फॉलो करते हैं, लेकिन घर के लोगों को वही ज्ञान दो तो घर के लोग जो है ना घर की मुर्गी दाल बराबर समझते हैं, यानी कि अपने आदमी होने की वजह से कम महत्व देते हैं कि इसको तो कुछ ही नहीं पता है, ये क्या ही बताएगा या फिर क्या ही बताएगी, ठीक है ना। तो ये बहुत मतलब ये बात तो बिल्कुल सही है, घर की मुर्गी दाल बराबर। <laughs> कोई भी इंसान जो है ना अपने घर के लोगों को नहीं समझा सकते। आप लोग देखते हैं कि जो टीचर होता है ना, उसका जो बच्चा होता है वो खुद अपन टीचर होते हुए भी अपने बच्चे को खुद से नहीं पढ़ा पाता, कभी-कभी ऐसा भी होता है, ठीक है। 96 का बताएं, आलोचना करने वाला के लिए एक शब्द क्या है? 96 का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बहुत आसान सवाल है, डी आलोचक। आलोचना करने वाले को आलोचक ही ना कहा जाएगा। उसके बाद से गंगा शब्द का पर्यायवाची शब्द यानी कि एक समान अर्थ रखने वाला शब्द क्या होगा? ऑप्शन ए हो जाएगा भागीरथी, गंगा का पर्यायवाची भागीरथी।
उसके बाद से 98 नंबर क्वेश्चन है कि ध्यान मग्न शब्द कौन सा समास है? ध्यान मग्न ये जो शब्द है ये कौन सा समास है? ऑप्शन ए में है बहुव्रीहि समास, बी में है द्वंद्व समास, सी में तत्पुरुष समास और डी में कर्मधारय समास। सही जवाब option number C is the correct answer. निन्यानवे नंबर क्वेश्चन है कि अग्रज शब्द का विलोम यानी कि अपोजिट वर्ड क्या है? ऑप्शन ए में है सुगज, बी में है अरुचि, सी में है अगम और डी में है अनुज। इसका सही जवाब option number D is the correct answer, अनुज हो जाएगा। अब लास्ट क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर है कि उपयुक्त शब्द का संधि विच्छेद क्या है? उपर्युक्त ये जो शब्द है इसका संधि विच्छेद करना है। लास्ट क्वेश्चन है सौ नंबर सवाल और इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, उपरी प्लस युक्त इज़ द करेक्ट आंसर. इससे मिलकर बना है क्या? उपर्युक्त। तो सौ का ऑप्शन नंबर सी हो गया। और यहाँ पर फाइनली हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का मैं आप लोगों को एकदम सटीक और सही आंसर बता दी। आप लोग अब बताइए कि सौ में से आप लोग कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर पाए हैं। सौ में पचास तो आप लोग सही कर ही सकते हैं, ये तो मुझे पता है, लेकिन सौ में मैं आप लोगों को बोली थी ना कि अस्सी टारगेट लेकर चलना है, कम से कम अस्सी आना चाहिए, तो आप लोग का कितना सही हुआ ये ज़रूर कमेंट में लिख कर बता दीजिएगा, ठीक है ना। और आगे सब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, खंड ब में क्या है, सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं लंबा चौड़ा क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। सब्जेक्टिव क्वेश्चन में अगर आप लोग कहेंगे तो ये मैं आप लोगों को सब्जेक्टिव क्वेश्चन का भी सॉल्यूशन करा सकती हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, और वैसे भी इतना ज़्यादा टफ भी नहीं है। यहाँ पर एक निबंध देखिए, निबंध का तो आता ही है, निबंध लिखना आप लोगों को अभी बताना है, ठीक है, बहुत ज़्यादा आसान है। स्वास्थ्य के ऊपर निबंध लिखने के लिए बोला गया है, देशभक्ति या फिर बकरीद, ठीक है, या फिर राष्ट्रीय झंडा या फिर बाण, ये आप लोगों को निबंध लिखने का आता है। उसके बाद से पत्र लिखने का आता है, पत्र कैसे लिखा जाता है ये भी आप लोगों को बता दिया जाएगा, आवेदन वगैरह कैसे लिखना है बता दिया जाएगा। बाकी बहुत ज़्यादा आसान है और आसान क्वेश्चन भी है। देखिए इतना आसान सवाल हो सकता है क्या? सब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा गया है कि ईदगाह शीर्षक पाठ में मोहसिन को कौन खिलाना पसंद आया और उसकी बनावट कैसी थी। उसके बाद से बाल गो, बाल गोविंद भगत की प्रभातियाँ कब शुरू होती थी और कब तक चला करती थी, हुंडरू का झरना कैसे बना। ये लंबा चौड़ा बहुत ही आसान सवाल है। चैप्टर पढ़ रखा है आप लोग ना, अगर आप लोगों ने चैप्टर पढ़ रखे हैं तो फिर, तो फिर ये सारे क्वेश्चन आप लोगों के लिए एकदम हलवा लगेंगे, बाकी क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है। ये आप यूँ कह सकते हैं ना, ये जो सवाल है ना, निम्नलिखित गद्दा गद्यांशों में से किसी एक गद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर दे, यानी कि ऐसे सवाल है स्टार्टिंग खंड ब में सबसे पहला जो सवाल होता है वो गद्यांश को लेकर आता है, यानी कि यहाँ पर एक कहानी दे दी जाती है, यानी कि एक तरह से आप यूँ कह सकते हैं कहानी की तरह ही समझिए, ये इसको कहते हैं गद्यांश, ठीक है ना।
तो यहाँ पर एक गद्यांश दे दिया जाता है और इससे रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मतलब कि आप इसको पढ़िए और उसके बाद के ये जो क्वेश्चन पूछा गया है इसका आंसर दीजिए, इसी से रिलेटेड है। तो ये तो बहुत ज़्यादा आसान होता है, मुझे लगता है कि इसमें का आप लोग सही सभी क्वेश्चन सही कर पाएंगे और आसान भी होता है ये, बहुत ज़्यादा आसान। और उसके बाद से दूसरा में पूछा गया है कि निम्नलिखित गद्यांशों में से किसी एक गद्यांश को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर दे। देखिए यहाँ पर भी गद्यांश को ही दिया गया है, यानी कि इस कहानी को पढ़ना है और इससे रिलेटेड जो यहाँ पर क्वेश्चन दिए गए हैं उसका आंसर देना है। तो बहुत ही आसान सवाल होते हैं सब्जेक्टिव क्वेश्चन में, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आप लोग को इसलिए कराई ना क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन डायरेक्ट गलत हो सकते हैं। सब्जेक्टिव क्वेश्चन में अगर आप लोगों को कुछ नहीं भी आता है और अपने मन से कुछ शब्द लिख भी दिए हैं तो एक दो नंबर मिलने के चांसेस रहते हैं, लेकिन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो डायरेक्ट गलत होते हैं। तो यहाँ पर फाइनली मॉडल पेपर का सॉल्यूशन हो गया। टोटल हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का मैं आप लोग को सॉल्यूशन करा दी। I hope आप लोग को हर एक चीज़ समझ में आया होगा, वीडियो अच्छा लगा और मज़ा आया मॉडल पेपर का सॉल्यूशन करने में, तो एक बार आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर करें और जितना ज़्यादा हो सके आप लोग शेयर कर दें अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके आप लोग के कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं, शेयर तो बनता है, फटाफट शेयर कर दें चारों तरफ। अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।